Hello Students, Welcome to my channel, आज हम सिखेंगे English pronouns worksheets for class second, identify reflexive pronouns, हमें reflexive pronouns को क्या करने हैं? पहचानने हैं, और क्या होते हैं reflexive pronouns? आये जानते हैं, reflexive pronouns ओ प्रनांस होते हैं, जैसे की herself, himself, themselves, okay, दीजा reflexive pronouns जो कि लास्ट में आते हैं जैसे कि योर्सेल्फ मतलब अपने खूद माइसेल्फ मतलब में खूद ठीक है हर्शेल्फ लड़किव के लिए उच्छ करते हैं थेमसेल्फ यानी वे स्वयम ठीक है यह सब क्या है रिफ्लेक्सिव प्रणाउंस है तो फॉस्ट इस गिवें सेटा और बाई हर सेल वो क्या करती है अपने खूद अपने स्वेब वो काफी अच्छे अच्छे डिस यानि खाना बनाती है ठीक है हर सेल अपने खूद ठीक है लड़की यहां पर तो उसके लिए हर सेल्फ पही हो जोगा दिस इदे रिफ्लेक्सिव प्रनाउंस ओके दिन हम इसको मार कर देंगे रिफ्लेक्सिव प्रनाउंस हर सेल्फ इदे रिफ्लेक्सिव प्रनाउंस ओके सेकेंड इस पीटर इजे स्ट्रॉंग ऊटकटर जो पीटर है वह क्या है काफी सक्तिसाली ऊटकटर है मतलब लकड़ी काटने वाला है ठीक है ही कैन चॉप आफ ए यूज वो क्या करता है आपने स्वयम धेर सारे पेड को अपने खुझ से काटता है ओके देर एक कोई लड़का है तो हम इसके लिए रिफ्लेक्सिव प्रनाउंस ही उसकरेंगे हिम्सेल्फ इस प्रनाउंस ओके थर्ड़ा पाचान ये कौन सा होगा मिस्टर हेनरी जॉन्स चिल्डरेन हाव ग्रू आप जो मिस्टर हेनरी के बच्चे तो वो क्या होए थे बड़े हो चुके थे ठीक है दे कैन टेक केर आप देमसेल्फ देमसेल्फ क्यों यहां पर यूज हुगा क्यूंकि दे यहां पर है तो सब्जेक्ट में दे है तो जो यूज करना पड़ेगा वो क्या होगा देमसेल्फ हो जाएगा ठीक है दे कैन टेक केर आप देपसेल्फ मतलब कि वे दू बच्चे हैं अपने खुद की क्या कर सकते हैं अपने खुद की केर कर सकते हैं ठीक है देन रिफ्लेक्सिव प्रोणांस इस देमसेल्फ ओके वाइल एनिमल जो चीता होता है वो काफी सक्तिसाली जंगली जानवर होता है ठीक है इट इसे कापबल आफ डिफेंडिंग इट्सेल्फ इन दे जंगल वे क्या है वह अपने आप में एक ऐसा मजबूत है तो जो कि आपने आपको शुरच्चित रख सकता है ठीक है धिर वाट इस देर रिफ्लेक्सिव प्रॉनांस इन स्टेश आ पहने सुनजा है आये जानते हैं, the reflexive pronounce is defending itself, itself is the reflexive pronounce, ओके, फिम्थ, Tom and Harry are fond of collecting stamps, जो Tom और Harry है, वो उनको काफी सौक है, stamp को collect करना या ही कठा करना, ठीक है, they have collected money stamps by themselves, वे क्या किया है, आपने स्वेम से धेर साथे stamp को इकर्ठा कर लिये थे, ठीक है, themselves, here, themselves is the reflexive pronoun, ओके, तो आई ये देखते हैं, इसका solutions, हमने सही किया है या नहीं, ओके, तो यहां पर दिया गया है, स्वेता is a great cook, she cooked delicious dishes by herself, herself is the, okay, answer, ये प्रनावन है, reflexive pronoun है, ठीक है, ये पीटर is a strong woodcutter, he can chop off a huge log of wood by himself, वो क्या करता है, अपने स्वेम से क्या करता है, देर सारे लकरिया को काटता है, himself is the reflexive pronoun, okay, Mr. Henny, John, Cillian have grown up, they can take care of themselves, themselves is the pronoun, okay, you can also say reflexive pronoun, okay, the tiger is a strong wild animal, it is a capable of defending itself in the jungle, then, itself is the reflexive pronoun, answer, okay, Tom and Harry are fond of collecting stamps, they have collected money stamps by themselves, themselves is the reflexive pronoun, okay, मैं आसा करता हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हूँ, अगर अच्छा लगा हूँ, प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल, थैंक यू सो मच,